हलो भाई नो, कैसे हो? आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं कि ऐसी वेब स्रीज जो आपके दिमाग के घोरी खोल देगी और ये देखने टाइम अगर आपका दिमाग 50-500 के स्पीट पे नहीं पहुंचाना तो बताना वेब स्रीज का नाम है देट नो, जैसा कि आप लोग थमनेल देखके समझी गए होगे और मैं सही बता रहा हूँ अगर आप समझते होना कि एनिमे स्रिफ बच्चों के लिए होता है तो ये वेब स्रीज आपकी सोच बदल देगी तो कहाने शुरू होती है लाइट येगामी नाम के लरके किसान जो कि एक हाई स्कूल का इस्टूडेंट है उसे एक ऐसी बुक मिलती है जिसमें अगर किसी का नाम लिखा जाए तो 40 seconds के अंदर उसकी मौत हो जाएगी जिसका भी नाम उस बुक में लिखा गया है आप एक ने टूखो और सोचो अगर ये बुक आपको मिले तो आप इसता यूज कैसे करोगे ये बंदा सोचता है कि वर्ल्ड के सारी किर्मिनल्स को ये मारेगा और दुनिया से सारी बुराई खतम कर देगा और वो ये काम करना सुरू करता है और उसके बाद उसके साथ जो जो होता है न वो आप सोच भी नहीं सकते इसकी एनिमेशन भाई साब अगर एनिमे को आप फॉलू करते हो तो आप चानते होगा कि इसका एनिमेशन कैसा है मतलब 2006 में बनी थी ये वेब्सरीज और आपको देखके एक भी बार नहीं लेगा कि एनिमेशन 2006 की होगी मतलब काफी अच्छा है इसका एनिमेशन एक ही बार एक उन टाइटन के लेबल का नहीं है लेकिन काफी काफी अच्छा है इसका एनिमेशन अगर इसकी स्टोरी की बारे में बात करें तो एकदम अलगी लेबल की टॉप नौच स्टोरी है इसकी बाद आप और भी anime देखना चाहोगे अगर आप anime नहीं देखते हो तो भाई मुझे इन जैपनीज वालों का समझ नहीं आता मतलब कहां से लाते हैं वो लोग इतने गजब के ट्रींज जब इसका intro सुरू हुआ था तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था फिर भी मैंने पूरा intro सुना और ऐसा कई बार हुआ है कि मैंने YouTube पे जाके सर्च करके सिर्फ इसका intro सुना और यही नहीं पूरी स्रीज में बहुत ही बहतरीन तरीके से BGM का यूज किया गया है आप भी वै बंद हो जाता है अएसा नहीं कि मजा नहीं आ रहा होता है वहां पर बस मजा का लेवल बटना बंद हो जाता ही जिसके वेसे सुरुऊत वाला फिल नहीं आता लेकिन कुछ एपिसोड बात जब फिर से बढ़ना शुरू होता है तो सीधे लास्ट में ही जाके रुपता है और आपको इस वेब से जुड़ी यूटूबर्स के साथ हुई कुछ मज़ेदार घटने के बारे में बताता हूँ जैसा कि तनमय भट के सांथ कुआ था यूटूब पे लाइब रिएक्शन वीडियो कर रहे थे इसके फर्स्ट अपिसोड का और उन्हें कई लोगों ने सुपर चैट भी किया था कि भाई तू ऐसा कर रहा है तेरे चैनल पर स्ट्राइक आजाएगा और कुछ समय बाद ऐसा स्ट्राइक आजाता है लेकिन अब भी वह वीडियो नेट्फिक्स इंडिया के चैनल पर अब लेबल है तो आप रहे हो ना गेम और आसिस चांचलाणी ने भी कुछ समय पहले एक पोस्ट किया था जिसमें वह इस वैक्षिज के बाड़े में बता रहे थे कि वह इसे फॉल किया था उन्होंने और हर्स पैनिवाल ने भी इससे रिलेटेड एक पोस्ट किया था कि वह इस वैक्षिज को फॉलो कर रहे हैं उन्हें काफी मजा रहा है तो मतलब एनिमे फेमस हो रहा एंडिया में और यह वैक्षिज तो कुछ जादा ही फेमस हो रहा है देखो यह होती ज्यादा बहतरीन experience को मिस कर रहे हो और अगर आपको अभी तक मेरे views नहीं समझ मैं है तो clearly बोल देता हूँ कि आपको यह वैप्तरिज एक बार तो देखनी ही चाहिए और अगर आपने एक बार इससे देख ली तो आप दुभारा भी देखी लोगे भले ही अपने friend को दिखाते टाइम या roommate को दिखाते टाइम दुबारा किसी ना किसी तरह तो देखी लोगे क्योंकि यह वैप्तरिज ऐसी है ना जिसे देखने के बाद आप इसे बिना recommend किये रही नहीं पाओगे और आप एकदम अगर hater हो एनिमे के आपको लगता है यह तो cartoon है बच्चो वा बना लिया है तो बता दूँ कि यह Netflix पे अबलेबल है और इजनली तो यह Japanese लेंग्वेज में बनी है लेकिन इसका English डब भी अबलेबल है और काफी अच्छी डविंग है इसकी लेकिन Netflix पे आपको इसका English डब नहीं मिलेगा वहाँ पे आपको सिर्फ English सब्टाइटल देखनी है तो फिर आप लोग तो समझदार होई लगा लो जुगार और आप लोग कंफ्यूज ना करो इसलिए बता दो कि इस नाम के और भी सोज है लेकिन मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ वो 2006 में रिलीज हुई थी वो एक एनिमे है उसके 37 एपिसोड है एक ही सिज को सब्सक्राइब कर देना मैं मिलूँगा अगले वीडियो में जैहिंत वंदे मात्रा